है हुआ हैле संब passer को भी आप कैसे याद रख सकते इस नहीं भूल सकते हैं इस चेफटर को भीर का भी और उन परीख भी है कि तेटर हुआए व मैं पहले आप को sard करने वाला हूं after इसके दो पार्ट हम लोग करके कोशिश करेंगे समझने के लिए ये थोड़ा सा लेंदी चेप्टर है क्योंकि कुछ पार्ट है जो इसके थोड़े बड़े हैं तो बेविल डिसकस इच एंड एवरी सेक्शन जो की जरूरी के लिए है जरूरत के हिसाब से जरूरी है वो सब ह बाले है इसके इस चैप्टर को आप डारेक्टली दो हिस्सों में बाट कर सकते हैं बाट सकते हैं यहां पर इकनम इल्कुल किलर कटनाम दिया गया है सेक्टिरिटी और यहां पर है फॉर दो चीजों के लिए बात करता है किपिंग दिपीस एंड फॉर गुड भी है यहां यहां पर यह चैप्टर के अंदर बस एक ही चीज़ ध्यान रखनी है सेक्शन सुरू होता है 106 से ले करके और इंड होता है 124 तर मिनिंग देर भाई कि 106 से ले करके 124 तक के जितने भी सेक्शन होंगे वो सिर्फ और सिर्फ सेक्यूरिटी की बात करें और सेक्यूरिटी अ ठीक है कौन लेगा किस से लेगा कितने की लेगा और किस बात के लिए लेगा अगर यह चार पॉइंट अगर आपको याद है तो इस चैप्टर को यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं पढ़ने वाले है इसके अंदर जो सेक्शन से उसम पस इतना ही बताया गया है कि क किसको अथारिटी होती है कब अथारिटी होती है कितने की लेने के अथारिटी है किस हालत में लिया जा सकता है कब दिया जा सकता है नहीं दिया सकता है यह सारी बात है इसके अंदर इंडेटें होता है तो किन बातों के लिए लिए लिया जा सकता है तो दो चीज़ें के लिए और पीस के लिए और यहां से देखने की कोशिश भी करेंगे तो आप देखेंगे इसी का थोड़ा सा डीटेल वर्जन है तब कहां कितने की है कराब होगा नहीं होगा यह सारी बात इसको कि तो चलिए फिलहाल इसको हम लोग थोड़ा डीटेल में समझेंगे कि कैसे इसको याद रखना चाहिए चलिए मैं आपको लिख के थोड़ा शेयर कर देता हूं उसके सबसे पहली बात की जब हम लोग सिक्यूरिटी की बात करेंगी सिक्यूरिटी फॉर किपिंग दी पीस एक पार्ट दूसरा हो जाएगा फॉर गुट भी हैविर फॉर इन दो चीजों के लिए करेंगे वान अट्टू है अब इसमें और थोड़ा सा इन डिटेल चलते हैं देखिए अब इसमें से कहानी क्या बनती है सिक्यूरिटी फॉर किपिंग दपीस के लिए यानि कि शांति विवस्था कायम रखने के लिए सिक्यूरिटी ले जाती है व पहला ऑन कन्विक्शन दूसरा इन अधर केसे जानि कि जब कन्विक्शन होगा किसी व्यक्ति का किसी अपराद के लिए किसी भी परसन का किसी अपराद के लिए जब कन्विक्शन होता है तो कन्विक्शन के समय पीस मेंटेन करने के लिए सिक्यूरिटी लिए जा सकते हैं लोग में लिया जा सकता है तो यहां जो लोग स्माल में वन टूल यह भी लिख रहे हैं इसको लोग बड़ा करके भी ले सकते हैं इसको बड़ी जेज नहीं है एक पार्ट तो यह हो गया और यह सेक्यूरिटी फॉर किपिंग दर पीस है फिर से मैं आपको एक डागराम अलग से चैक जेंजी करके दिखा रहा हूं दिहांसे समधा है शेक्यूरिटी पॉर है किपिंग दी पीस है मैं यह हो गया से केक्यूरिटी फॉर किपिंग देप्रेश यह दू हिस्सो में बटेगा दो हिस्सों में भाट नाट तो कैसे हो आलत मे कैला है क्योंग diffresor को और दूसर इन अदर किसेज, ठीके जी, यहां पर देख लो, on conviction और इन अदर किसेज, ठीक है, बस, तो यह पीस के मामले में, अब इसमें sections अलग हैं, उसको decide करेंगे, लोग declare करेंगे, दूसरा जो part बनता है, वो बनता है, security for good behavior, security for good behavior, अब इसमें से मनता है कि किस-किस से लिया जा सकता है, यह बड़ा important point होता है, security for good behavior, of course, यहां पर सर्फ दिमाग ठोड़ा सा उपन रखना पड़ता है, law पड़ते हुए, यहां पर कहा ज़रा, security for good behavior, तो अगर हम good behavior की बात करते हैं, इसका मतलब किसी person, individual की बात करते हैं, और यहां पर इस बात की expectation की जाती, यहां पर जिनका नाम आता है, वो तीन लोग मोटे तो पर हम लोग बात करें, there are three types of people, जिस से good behavior के लिए security लिजाती है, सबसे पहला होता है, वैसे लोग, persons, जो की seditious matter में जादा तर involved होते हैं, so persons disseminating, disseminating CDTS matters, S-E-D-I-T-I-O-U-S-M-A-T-T-E-R, CDTS matters, दूसरा वुस्तह के लोग होते हैं, जिसको हम suspected बोलते हैं, suspected persons, तीसरा वो person के category होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं, habitual offenders, जिसको हम लोग बोलते हैं, habitual offenders, यह रहा, तीनों टैप के लोगों के list, अब इसमें detail से बताया जाएगा आगे, कि किस section के अंदर, क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, ठीक है, दूसरा part, मज़ेदार, तीसरा, जो अपने कोई इस chapter के अंदर ध्यान रखना चाहिए, वो है, कि order security लेने का, security का कैसे किया जाएगा, तो third important point, order, how, meet, order कैसे किया जाएगा, और जब यह order कैसे किया जाएगा, यह हम जान जाएगा, कि order कैसे होगा, तो इसके बाद last point वस इतना जानने के लिए रहेगा, कि इसकी proceeding order के बाद कैसे चले, यानि proceedings subsequent to order, ध्यान देना, proceedings subsequent to order, यानि order देने के बाद की proceeding कैसे चलेगी, यह बात कीगी, तो अब इसको फिर से एक मैं छोटा, उससे भी छोटा एक summary आपको देता हूँ, वो और आपके लिए easy करके देता हूँ, ध्यान से देखो सिर्फ, चप्टर है 8, इसके चार हिस्से हम लोग करेंगे मोटे तौर बे, दिखे क्या है, सबसे पहला security, security for, यहाँ पर दो हिस्सों बाट देंगे, keeping the peace, और दूसरा for good behavior, और अज़र छोटा होगा तो और छोटा भी कर सकते हैं, security for keeping the peace, और और good behavior, तो इसके लिए security लेंगे, तो इसका order कैसे होगा, order how made, order कैसे दिया जाएगा, number three, और last, यहीं पत्त्री में कर देंगे, तो इसके बाद की proceedings, so proceedings, subsequent to order, तो दिमाग में बस तीन ही बात है याद रहाएगा, पूरे चप्टर का, अगर मैं यहाँ पर आपको section wise डालूँगा, तो section wise भी पूट कर सकते हैं, देखिए, security for keeping peace, इसमें अगर हम लोग सिर्फ बात कर लें, तो 106, 107, 106, 107, good behavior की बात करेंगे, तो 108, 109, 110, यानि 108, 109, 110, good behavior, order कैसे किया जाता है, security लेने का, कैसे देने का order किया जाएगा, यानि जो magistrate है, या जो कोई भी person है, वो अगर security की बात करता है, कि security देना है तुमको, तो वो order कैसे देगा, ये बात आती है, sections, 111 से ले करके, 118 के बीच में, 111, 12, 118, और इसकी proceedings, order देने के बाद कैसे चलेगी, तो 119 से ले करके, 124 तक के बीच में, ये पूरी कहानी घुमती है, simple है, easy है, आसान है, कुछ भी नहीं करना है, अब इसके अंदर का भी detail बताऊंगा, तो वो और भी easy जाने वाला है, so don't worry for that, बस जो अभी हम क्या करने वाले हैं, जिसे आप लोग को बताया था, arrest over percent, तो अगर आप लोग को revision किया होगा, तो पक्का याब रहेगा, no doubt, मैं 101% के 200% guarantee ले सकता हूँ, अगर revision किया होगा, तो 101% नहीं, 200% आपको याद होगा, किसी भी chapter का, हर एक chapter का मैं trick बताते चल लोगा, chapter के अंदर sections के भी trick हैं, वो भी मैं धीरी-दीरी बताता चल लो, और आगे जैसे इसे complications बढ़ेंगे, वैसे भी इसके tricks बताता चलो, और सबसे बड़ा trick क्या है, कि CRPC को पढ़ना कैसे है, CRPC को चप्टर बाइज लिंक में याद कैसे रखना है, वो already we have discussed, ठीक है, तो वो वाला part, तो अभी किछ नहीं है, अभी बस इतना है, शांती ब्वस्था कायम रखनी थी, मैंने शुरू से बता देना है एक बार, वो रसा सुन लेना देन्से.